वेलकम टो माई चैनल लाइफ ओफ इंडन हाउस वाइफ कुम कुम गुड़ी इमनिंग एवरीवन तो अभी बज़े है साड़े छे तो आज का व्लोग मैं इमनिंग से स्टार्ट कर रही हूँ तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा फ्रेश हो जाओंगी उसके बाद जो बाकी के जो काम है मैं वो कर लूँगी जो अभी रज देते हुआ है दो आदे एता की पोलो अधेला डवाला दुए छेलों डाक कातो शाइना आज चे दा में लाग्या दो बनले इस लगा बाहर जाके पहलेँ बार आज फ्रेश फैसे लगा भी बहुंखने के अलगर यह फ़ी जोगे वाला बारिश हो रही थी है दीको आज बना रहा थी तो उसी वज़े से मैंने बहुत सारे कपड़े धुए थे आज का व्लॉग में स्टार्ट करती हूँ वर इमनिंग में थोड़ा सा उसरा जो काम है आधी को मैं आज पढ़ाने वाली हूँ आधी ड्रॉइंग बुक लाया ना लाया ना बिट्टा एक है लाय बाहर गया था एक तो मामा के घर गया था और आज पहनी पापा के साथ बाइक में थोड़ा सा गूमा तो उसे बहुत अच्छा लगा कैसा लगा कैसा गूमा कैसा गूमा बहुत मज़ा किया प्रॉबाइब करें दो उसे बहुत किया था बहुत अबूमा कैसा बहुत अबगा कैसा बहुत में बहुत में जब होँ आखश बहुत था है यहां पे मैंने लिया है तीन पटेटो और दो अनियन दिया है तो इसे मैं फाइन शॉप करूँगी और दो टमाटर ग्रेवी बनाने के लिए और यहां पे मैंने नारियर को भी अच्छे से कट करके अब इसे मैं पीस लूँगी अज मैं सबजी बनाने वाली हूँ काबुली चैना की तो यहां पे मैंने तेल गरम कर लिया है अभी मैं इसमें तीन बे लीफ एड़ करूँगी उसके बाद एक इंच डालचीनी का और उसके बाद जो चौप किया हुआ ओनियन था वो भी मैं इसमें आड़ कर दूँगी उसे तो यहां पे पैठटा है तो यहां पे पटेटो भी फ्राइख जिशंच चाली काहिए तो पाली नेच केशन हो चुके थोड़ा सा फ्राइख कर दूँगी तो यहां पे फ्राइख कर दूबता बताने चाहिए विद्लचीनी सब्सट और इसे भी अच्छे से भून दूंगी और इस में आज दा नारियाल एड ़ूँए और कभी-कभी मैं बिना नारियल का भी बनाते हम जोले तो पर आज मैं इसמे लाज वाज बनारियाल करने वानी हूँ उसके बाद मैं टमाटर आड़ कर दूंगी टमाटर आड़ करने के बाद इसे भी मिक्स कर लूँगी तो इसी तरह से मैं बनाती हूँ और यह खाने में बहुत अच्छा अब लगता है और अभी मैं इसमें सारे जो बेसिक मसाले हैं वो आड़ करूंगी हल्दी पाउडर एक देड़ चम्मच इतना उसके बाद यह है रेड चिली पाउडर यह भी मैं देड़ चम्मच इतना एड़ करूंगी और इसे मिक्स कर लूँगी मैं इसमें एक चम्मच गरम मसाला एड़ कर रही हूँ यहां पर एक दो मिनिट हो चुके हैं तो अभी मैं इसमें जो नारियल का पेस्ट पनाया था कोकरनट का पेस्ट तो मैं इसमें एड़ कर दूंगी और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसे mix करना है अच्छे से इसका जो कच्छापन है वो निकल जाना चाहिए तो मैं इसे लिए अच्छे से भून लूँगी नारियल का पेस्ट इसमें आड़ करने से ना तो ग्रेवी का टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है तो मैं इसे अच्छे से भून लूँगी, भी मैं इसमे एड़ कर रही हूँ, कश्मेरी रेट शेली पाउडर, आदा चम मजितना, और इसे भी मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी, मिक्स करने के बार, इसे मैं एक दो मिनिट के लिए ढखके रख दूँगी, और तब तक मैं अच्छे किट में करते हैं, क्योंकि में काम करते हैं, जणै कर लिए गणा कब हम तर्क दो में किटिन करने कर लिए के दिवतले हैं, अच्छे से एक बर चला लूँगी तो देखिए यह बून चुगा है तेल यां से निकलने आया है तो मैं भी इसमें फानी एड़ कर दूगी आप कर दो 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 है आप लाव स्कें तो इतना ही मुझे ग्रेवी चाहिए तो मैं इसको फड़ा बॉल होने के लिए रखोंगी और अभी में इसमें कसूरी मेंधी आड करूगी इसमें मैं कसूरी मेंधी दे रह दूगी और इसे भी मिक्स करके कर कर, कर दो पूरी सी मशीनी एड़ को ये समझी बंके रेड़ी हो चुकी है तो सब जीवन की रेड़ी हो चुकी है इतने सारे कपड़े हैं इसे फोल्ड करके रखना है कपड़े घड़ी हो चुके हैं वह भी मैंने काम कर दिया अभी मैं जाओंगी बर्तन होने के लिए यहां पर मैंने रख दिया तो इसे मैं अलमादी में रख दूंगी बर्तन जो थे ना एक्ष्रा उसको मैंने धो दिया है तो अभी हम लोग दिनर कर लेंगे यहां पर हराई तो इचलिए हम लोग दिनर कर लेते हैं मैं इनको पुलाती हूँ चला अधी उटो यहां पर देखो यह मेरा हस्बेंड लेके आए थे कल तो कितना अच्छा लग रहा है ना ब्लू कलर यहां पर एक है और यहां पर एक है आधी हो के खा वो ना में यह कुल वो खाये दो वो क्या हो गया बलो बलो हमारा डिनर हो चुका है यहां पर आधी एक्सराइज कर रहा है गुल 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 कर रहा है यहां से वाग उचल रहा है तो आज का मेरा दिन की तरह से गुजरा मैंने आपके साथ शेयर किया है मैं भोब करती हूं आपको अच्छा लगा होगा तो चरिए बाबाई गुट नाइट गुट नाइट झाल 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 झाल